हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। यह डिक्टेशन नंबर सिक्स है, जो कि पाँच सेकंड में स्टार्ट होगा। अध्यक्ष जी, इस दृष्टि से वृद्ध जीवन भर अपने बच्चों के भविष्य की दृष्टि से प्रयास करता है, लेकिन बाद में अकेलापन महसूस करता है और इनकी संख्या देश में करीब साढ़े पाँच करोड़ है। मैं यह चाहूँगी कि उनके लिए कोई राष्ट्रीय नीति बननी चाहिए। केवल सौ रुपये वृद्धों को पेंशन देकर उनकी समस्या हल नहीं हो सकती है, उससे कुछ निकलने वाला नहीं है। इनका जो अकेलापन है उसको व्यवसाय दे सकें, उनको सामाजिक संस्थाओं में काम दे सकें, उसके लिए कोई राष्ट्रीय नीति होनी चाहिए। और समाज कल्याण की योजनाएँ विफल हो जाएँ तो वे मानसिक रूप से अपने आप को अकेला महसूस नहीं करें और समाज की उन्नति में अपना योगदान दे सकें। स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि हर उस शिक्षित व्यक्ति को जो समाज के लिए नहीं सोचता है, कभी अपनी शिक्षा का उपयोग समाज के उद्धार के लिए नहीं करता है, ऐसे शिक्षित व्यक्ति को मैं देशद्रोही मानता हूँ। अगर शुरू से ही इस प्रकार से संस्कार बच्चों में डाले जाएँ तो ही कल्याण मंत्रालय का कार्य सही रूप से सफल हो जाता है। मुझे लोगों का हित करना है, यह भावना ज़्यादा से ज़्यादा किस प्रकार फैले, इसके लिए ज़रूरी है कि जो इस भावना से काम करने वाली संस्थाएँ हैं, जो कल्याणकारी योजनाएँ हम चलाते हैं, उनमें इन संस्थाओं का सहयोग ज़्यादा होना चाहिए। इस भावना से हमारे मंत्रालय को काम करना चाहिए।
मैं अनुसूचित जाति और जनजाति के बारे में कुछ निवेदन करना चाहूँगी। पचपन साल पहले जब उनको आरक्षण की सुविधा दी गई तो उस समय डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि हम इसे पंद्रह साल से ज़्यादा नहीं चाहते हैं। हम अपने पैरों पर खड़ा होना चाहते हैं। लेकिन उनके बाद जो योजनाएँ बनाई गईं, मैंने भी आदिवासी छात्रावासों का निरीक्षण किया है और देखा है कि ये योजनाएँ इस ढंग से बनाई गईं कि उनको उचित लाभ नहीं मिलेगा। वास्तविक रूप से उनके कल्याण के लिए योजना नहीं बनी। अगर बनी भी तो वह कागज़ों पर ही रहीं। पैसा खर्च होता रहा, लेकिन उसका वास्तविक लाभ उस समुदाय को और उन लोगों को नहीं मिला जिससे उनका वास्तविक रूप से उत्थान हो पाता। इस साल हम बालिका वर्ष मना रहे हैं। हमें इस पर सोचना होगा। समाप्त। यह डिक्टेशन लगभग पचासी शब्द प्रति मिनट से है। इस डिक्टेशन की पीडीएफ आप लोग मेरे नंबर पर टेलीग्राम पर मैसेज करिएगा, वहाँ मिल जाएगा। और जो लोग भी नए जुड़ रहे हैं वो चैनल को फॉलो कर लें ताकि आने वाली डिक्टेशन समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।